कि शाशेकल जी सार्यानों वेलकम तो लॉंच पाड़ एजुकेशन पंजाब नाउवी आर बाक विद फॉरेस्ट गार्ड एंज क्यूस मॉडर्न हिस्ट्री दे उपर जडिया पर डिसकेश करने है अज फॉरेस्ट गार्ड जिवें कि सानु सार्या नूपता है थर्टीन पर है इंडिस संडे उल्ली ते गिणवे चुनवे दिन रहेगे ने तोड़े को घना सो एजड़े सेशन ने जड़े लास्ट देश्ट लिए जा रहे ने यह तोड़ेली बहुत बेनेफिशल प्रूव होन वाले ने क्यों क्यों कि यह सब तोड़े रिवीजन अस्ते सेशन ले जा रहे ने सो सेशन नूँ अटेंट करना लास तक ना पुलना सो सेशन आल स्टार्ट कर देया आज भी आल नूँ बहुत सरे स्टुटेंट्स ने जड़े स्टिल अनवेर ने अबावड देट ठीके जी तो लेट्स हाव लुक वांस की 13th of नवेंबर दी फोरेस्ट गार्ड दी देट है 4th of December नूँ वी हाव क्लर्ग कम डियो 8th of January वी हाव वीडियो और ग्राम सेवर और 15th of January वी हाव क्लर्ग आंड लास्ट बिट नौद इस्ट वनीश्ट अव जैन्वरी नू एक्साइज अवेपर है ठीके जी एक्साइज वेक मेजर कॉमडेशन है तोड़े सारे अली सो जिनना ने हले तक अन्रोल नहीं की ता बाचर्ज देवच टेस्ट सीरीज देवच तो दूए नौज नौज कि तुसी अन्रोल करके बेनेफिट उठा सकते ताइम दा अधर्वाइस बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा ठीके जी सो आज बहुत सारे स्टूडेंट सी कि जड़े ओफर्स आ रहे ने फेस्टर सीजन्स नू त्यांचा रख देवे 60% 50% ओफर्स जड़े निकले सी उना था तुसी बेनेफिट नहीं उठाया है तो नाव तोड़ेली जड़ाजी उज्वेल है कि 40% ओफ चल रहे है हरे कोश दे एक साइज इंस्पेक्टर फॉरेस्ट गार्ड ग्राम सेवग ट्लर्क वीडियो एक्जाम दे कोर्स आज वेल आज टेस्ट सीरीज दे उपर 40% ओफ है 40% तुसी अवेल करना है बाइब विजिटेंगा वेबसाइट लॉंच पाड एजुकेशन डॉट है ठीके जी आट बाइप्लाइंग कोड एल पी हर्शीन जिदना तोनू स्टेट अवे फॉर्टी परसेंट ओफ मल जाएगा ऑन ओल दी बाचर आज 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 आ नहीं किती सो हुने टाइम है कि जल्दी तुसी त्यारी शुरू करोगे उन्हीं ज्यादा वदिया तोडी रिविजन होएगी तो जरूरी है कि अपा त्यारी वदिया करिए पीस जड़े स्टूडेंस टागेट कर रहे ने उना दे लिए जड़ा नवा बैच आफ नवेंब लगाना है जी एल्पी हर्शी 10 आज भी आल लों पीसी जड़ा हर साल नहीं आंदा तो देर इस चांस कि 2023 रिविच कि यह पीसे पेपर जरूर आएगा सो जड़े स्टूडेंस सोच रहे ने कैसी त्यारी शुरू करनी है उसी फटा-फट एन्रोल करो ते अपने क्लासे लग रख देने किसे भी कॉंपरिटिव एक्जाम देविच उतनु थोरली कवर कराये जानेंगे टेस्स सीरीज इंक्लूड हो नहीं है मेंस ते प्रलम्स दिया एससे राइटिंग और आंसर राइटिंग जोड़ो आपका PCS UPSC दी गल कर देया एससे राइटिंग आंसर राइट राइट वहलो भारती वेल्कम तो थे सेशन तो फर्स्ट क्वेस्टिन की है हूँ इस रिगारड़ आज दे मेकर आफ मॉदर इंडिया मॉदर इंडिया दे मेकर किन्नू मन्या गंडा है M.G. Rana de Mahatma Gandhi, Keshwar Chandraseyn और राम ओन्रोड राइट वह रिगारड़ आज दी मेकर ओ आ D, so the correct answer is D, that is Ram Mohan Roy is considered as the maker of modern India, very good, अगले question विल चल दे आप, फर्स राउंटेबल कॉन्फरेंच वास हेल्ड दूरें दी निवेंबर 1930s आं जनुरी 1931, वो वस दी वैश्रोड आप इंडिया दाट आइम बेसिकली किये कि जो दो फर्स राउंटेबल कॉन्फरेंच हुई सी उस टाइम थे, वैश्रोड आप इंडया कॉन्सी, लॉर्ड वीदिंग सी, इर्वन सी, इलिथन गॉस सी या लॉर्ड वाविल सी, हाँ जी, हलो परमंदर कॉर, हलो रूपी, विल्कम तू दू दू सेशन, जन्दी फर्स राउंटेबल कॉन्फरेंच दो हुई सी, वैश्र इर्वन पाक साइन होया सी, तो अब्यूसली विल्कम पाक जेड़ा सी हो, बिफोर दी सेकंड राउंटेबल कॉन्फरेंच सी का, हाना, तो फिर उस तो ही आज राख लो कि अगर इर्वन दा पाक साइन होया सी, इस ताइम दे नेड़ जेडे, 1930s और 1930s वान, तो इर्वन ज 1857 होया सी, उदा कॉंसेक्वेंस नहीं हेगा इना विचो की, केडी चीज कॉंसेक्वेंस नहीं है, यॉरिपें ट्रॉप्स वर इंक्रीज इन इंडिया, सेकंड इस दिफ्रेंट क्लास्स और सपोई वर मिग्स्ड और दॉक्त्रिन अफ्लाप्स, लास्ट तस हंदूस आन कॉस ओफ रिवोर्ट नहीं हेगा बहुत इसी क्वेस्टिज और रिवोल्ट आप 1857 बहुत इंकोर्टेंट है, बहुत सारे रीजन सी जुदे कारने रिवोल्ट होया, इसे बहुत सारे रिजल्ट भी आये सी, ठीके जी, तो दे करेक्ट आञ्सर इस दी, दाट इस हिंदू म अगे चलन तो पहला सेशन एकवारी शेयर कर दी अपने फ्रेंज देनाल, सो दाट माक्सिमूम स्टूडेंस जेडेने सेशन दा बैनेफिट लह सकने सीरीज जेडियां चालरियां ने पामेव एक साइज नू टागेट करते होए, होवे या फॉरेस गार नू तागेट करते होए, सो तुसी जरूरी है कि सीरीज में शेयर करो अपने फ्रेंज नाल, सो दाट माक्सिमूम स्टूडेंस जेडेने इना दा बैनेफिट लह सकने अपनी प्रेपरेशन नू बूस्ट कार सकने फिर अगर जे तो आनू सेशन पसांद आ रहे हैं तो लाइक करना ना पुलना और कॉमेंस चिता आंसर आपा दे रही है ना क्योंकि पार्टेसिपेशन इस मस्ट ठीके जी अगले क्वेस्टन विल चल देया हूं अमांग दी फॉल्विंग मेड इंग्लिश कोट लांगवेज रिप्लेसिंग दी पर्शियन लांगवेज किना ने इंगलिश नू कोट ल किया एगा जी कुकली हूं मांग दी फॉल्विंग है इंगलिश नू कोट लांगवेज बनाया सी बाइ रिप्लेसिंग पर्श्यन लांगवेज नू रिप्लेस करके इंगलिश नू आजा कोट लांगवेज यूज कीता गया सी तो दे करेक्ट आंसर इस बेंटिक वेरी टेसिंग पर्श्यन बेंटिक एक और चीज दे लोड बेंटिक जड़े ने एक और प्रपलर प्राक्टर सिगी जड़ी इंडिया देविच उनू बान करन देविच बहुत प्रॉमिनेंट नेम है ना था एक स्टेप लिट्टा या सी केडी प्राक्टर सी जड़ी ठीके जी सो बानिंग सती जड़ी सती दी प्राक्टस सी राजा राम मुहन रोई दे नाल मिलके उनाने की केंदे ने बेंटिक नू बान किता सी ठीके जी सती प्रथा जी बिलकुल अग्ये चलांगे अक्टूबर रेवलुशन इस रिलेटेड टू विच कंट्री अक्टूबर रेवलुशन कि दे नाल रिलेटेड ए यूएश से प्रांस रॉश्य और जर्मनी गूट मौरिंग तरलोग वेलकम तू दिसेशन अजी who is the one who is related to October evolution October evolutional con related US France Russia or Germany जल्दी बहुत easy very good जर्म रश्या इस दी करेक्ट आंसर October Revolution रश्याज होया सी ना जिस बहुत जाधा bloodshed होया सी so बहुत prominently known revolution है जिन्हों अपा October Revolution केनने हा अगले क्वेश्चिन वल चलांगे अड़ी वोयश्य रॉयलिटी ऑफ हुम वर्नाकुलर प्रेस आक्ट वास पास्ट इन 1878 AD लॉड मायो लॉड नॉथरब्रूक लॉड रुपन और लॉड रिटन लिटन हां जी हां जी बिल्कुल जल्दी दसो केड़े किनना दी वोयश्य रॉय शिप्दे अंडर वर्नाकुलर आक्ट जेड़ा हो पास्ट कीता गया सी मैयो सी नॉथबुक सी रॉपन सी और लॉड लॉड जेड़े सी त्युकली जिए वनाकलर प्रेस आक्ट सिगा की बहुत एजी आक्ट है नेम तो उनपदा लग जाढ़ की है वर्नाकलर प्रेस आक्ट is related to what? हाँ जी Vernacular Press Act is related to printing of newspapers in the vernacular language, regional languages ठीके जी, अगले question विल चलांगे, who was the founder of Servants of India Society? जडी, Servants of India Society C 1905, कुने दे विच found होई सी, किन्ना ने found किती सी, जे के देवाधर, वेरसंग, पुतलू, गुपाल कृष्ण घोकले, और भेरम जी, महाबली हाँ जी, who is the one? Who is the one? Who is the founder of this organization? डाटा, Servants of India Society, 1905 आट पूने पूने किन्ना ने विली organization found किती सी? गुपाल कृष्ण घोकले is the one who is associated with this organization, डाटा, Servants of India Society, आट पूने ठीके जी, उना ने इस्टाबलश किती सी? अगले question विल चलांगे During the regime of which वैष्ण रहे, Queen Victoria, declared as केसरे हिंद? केडे जेडे वैष्ण रहे, उना दे टाइम ते, जेडे Queen Victoria है, उना केसरे हिंद डिक्लेयर कीता ग्या सी? जल्दी, at the time of which वैष्ण रहे, की जेडे अपना, केसरे हिंद दा टाइटल, जेडे Queen Victoria नो दुट्ता ग्या सी? ओके, लिटेन मैयो, इस्टे करेक्ट, आंसर इस नुतर्भुक, नो, लिटेन भी निये, मैयो भी निये, बी इस दी करेक्ट आंसर, दूरिंग टेन यॉर अप दिस वैसरोई, जी टाइटल, क्वीन है, क्वीन विक्तोरिया नो टाइटल जेडा है, केसरे हिंदा इत्ता ग्या सी? ठीके जी, अग्ये चलन तो पहला, एक वारी सेशन हो फिर शेयर कर दी है, अपने फ्रेंच देना, सो दाट माक्सिमूम स्टूडेंट्स जेडेने बेनेफिट लाए, सकन सेशन दा, फटा फिर जाके सेशन एक वारी शेयर कर दो, ठीके जी, ठीके जी, अग्ये चलांगे, next question one, who was the editor of the newspaper, रास्ट गुफ्तर, जड़ी ये newspaper है, रास्ट गुफ्तर, एदे editor कौन सी? ठीके जी, एक अंदा के किना ने newspaper स्टार्ट किती, newspaper वाले questions हमेशा, दो तरह दे questions आणगे, कि newspaper स्टार्ट किनने किती, तो दूसरा की है, उना दे editor कौन सी? तो तौनों दोलों पता होने चाहिए, क्यों newspaper की दी सी, तो उना दे editor कौन सी? ठीके जी, तो दयानन सरस्वती, ईश्वाचंदर विद्या सागर, ईश्वाचंदर गुपता और दादा भाई नारो जी, वास धी editor of this newspaper, that is राष्ट, गुफ्तर, जल्दी? बी, तो दी, दाटस दादा भाई नारो जी, नारो जी वास धीवाण, वास धीटर अफ दिस newspaper, राष्ट, गुफ्तर, गुफ्तर, जल्दी? एनना नूँ questions नूँ बहुत वधिया चरीके नाल करके जाओ, ठीके जी? बहुत chances हुन्दे, न्यूजवेपर दे questions आन्दे, ठीके जी? अग्गे चल्लांगे, next question वाल, on what grounds Congress rejected the Government of India Act? Congress ने केडे grounds दे उपर Government of India Act मों reject कीता सी, options are, Indian people's consent was not taken while framing this Act, क्यो ना दी consent नी लिटा गया सी, ना दी? ओके, ठीके जी, कोईगा नी, we will cross verify भारती, ठीके जी, एदा दस्सो, Congress ने Government of India Act मों reject कीता सी, केडे grounds दे उपर, on which grounds Government of India Act was being rejected, so the correct answer is D, सारे grounds दे क्यों, क्योंकि Indians दा consent नी सी गा, जो दो frame कीता गया आग, दूसरा की सी, एदे विच रिस्पॉंसिबल गर्मेंट दी establishment नो रोक दिता गया सी, आंड लास्ट जडी model है, provincial autonomy जडी दित्ती की सी, कि जडी provinces है, उन्हानों जाधा पावर्स देना, ओ अगेंस्ट दी democratic rights सी, ठीके जी, so, अगे चलांगे, next question वा, आंग्लो इंडियन, हैंडी विवन देवरोजी, इस एसोसिएटर विच, कि देन आले आसोसिएटर ने जडे आंग्लो इंडियन ने, Self-Respect Movement, Justice Party Movement, Young Bengal Movement और सेवा सदर, in which of the following, these, this person, Anglo-Henry विवन, इस एसोसिएटर, जल्डी, quickly, easy questions ने, okay, the correct answer is, C, दाट अग्लो इंडियन ने, जडे अंग्लो इंडियन ने, हैंडिय विवन, इस एसोसिएटर, ठीके जी, ही इस द वन तो इंस्पायर दी यूथ अव दी बिंगॉल, to fight for the rights, so, अगले question विल चलांगे, consider the following pairs, that is, आदी ब्रह्मो समाज, महारिशी, देविंद्र नाटे गो, second is, भार्तिय ब्रह्मो समाज, केश्वा चंदरसेन, और प्राथना समाज, आत्मा, पुदुरंगा, options are, 1 and 2 only, 3 only, 2 and 3 only, और all of these, जल्दी, easy questions, एना करिया करिया जनिया समाने, वो established करन वाले कौन सी, आदी ब्रह्मो समाज, नू किना ने establish की का सी, भार्तिय ब्रह्मो समाज, नू establish करन वाले कौन सी, and दन प्राथना समाज, नू establish करन वाले कौन परशन सी, ठीके जी, जल्दी, जो, the correct answer is, D, जी, very good, आदी ब्रह्मो समाज, जेडा सी ओहो, दिबिंद्रनाथ्टे गोर्दा ही सी, भार्तिय ब्रह्मो समाज वोज, केशव चंदरसेन और प्राथना समाज वोज फ़र आताराम प्रुदंगा, ठीके जी, एक additional question, राजा राम मुहन रोय जेडे होना दा केडा समाज सी, राजा राम मुहन रोय is associated with establishment of which organization, केडी organization सी जेडी राजा राम मुहन रोय ने established किती सी, इजी question है, एना देन आली link देर, जल्दी, विच ओगनाईजेशन, केडी organization सी जेडा राजा राम मुहन रोय ने established किती सी, जी, very good, गीग ब्रह्मो समाज is the one, associated with राजा राम मुहन रोय, ठीके जी, राजा राम मुहन रोय जेडे ने बहुत प्रोमेनेंट प्रिस्नालेटी सी, modern history, history देविच, उना दिया, जीडिया में organizations, इने newspapers ने, की उना ने कराया सी, उस अब चोनु पता होना चाहिए, ठीके जी, अगे चलांगे, next question was, consider the following statements about Kranty Divas, Kranty Divas नु लेके statements देखनी है, Kranty Divas की होन रह? The day is observed to remember the historic Quet India movement, initiated by the Mahatma Gandhi, second is, freedom fighters who are still alive, are honored by their respective states, and concerned authorities at Rashtrapati Bhavan on this day, अप्शिन्स आर वान ओनली टू ओनली बोट और नीदर वान और टू जेड़ा क्रांती दिवेस है कि देनाल एसोसियेट है कि जड़ी क्विट इंडिया मुव्मेंट जड़ी महात्मा गानी ने स्टार्ट कीती सी उनु याद करना स्ते है ते नाल देनाल सेकेंड चो की कह रह बोट इस दे करेक्ट आंसर सो क्रांती दिवेस एसोसियेट है कि देनाल कि जड़ी क्विट इंडिया मुव्मेंट महात्मा गांदी ने स्टार्ट कीती सी ओ देनाल आंड फ्रीडम फाइटर्स जड़ेने ओनानू ओनर कीता जाए ठीके जी अग्गे चलांगे consider the following statement about Siraj Udhula ए बहुत इंपर्टन एक री लीडर सी रूलर सी ठीके जी Siraj Udhula he was the last independent awab of Bengal he ordered British to demolish additional fortifications at Kolkata and he is associated with a black hole incidence of Calcutta in 1756 हाँ जी जल्दी Siraj Udhula is associated with कौन सी ओ लास्ट इंडपेंडेंट नवाब सी उननाने fortifications में बॉलिष कराया सी जड़िया में fortifications सी गिया थे black hole incidence देनाल related सी तो बिलकुल D is the correct answer he is the one who is associated with all of these things ठीके जी and he is also the last independent awab of Bengal एक additional question ठीके जी केडी बाटल है केडी बाटल सी जिदे नाल बिंगाल बिहार दे ओडिशा दे राइस जेड़े ने हो नवाब हाँ जी after which battle जेडे ने rights ने ओट्रांसफर हो गे सी दिवानी राइटस ओफ बिंगाल बिहार और अडिशा जेडे ने दिवानी राइच ओफ बिंगॉल, बिहार और ओडिशा जेडे ने ओहो इस्ट इंडिया कंपणी को लगे सी ते आफ्टर बेटल अफ प्लासी की होया सी? जल्दी एकोईगली ग्वैशन, इजी ग्वैशन अगेन आफ्टर बेटल अफ प्लासी, वाट हापन? केड़े केड़े स्टेड दिवानी राइच गे सी? प्लासी तो बाद आफ्टर प्लासी, विच रीजन राइच? हाँ जी, बक्सर तो बाद, ता सारे तिनना दे बिंगॉल, बिहार तो डिशा तिनना दे राइच गे सी? दिवानी राइट बट आफटर प्लासी जडेने हो आफटर प्लासी जडेने सरफ और सरफ बिंगॉल दे गया थी ठीके जी दिवानी राइट ओफ बिंगॉल तो अग्गे चलांगे नेक्स्ट क्वेशिन वार which of the following statement is incorrect about government of india act 1953 government of india act 1953 they related kitty statement incorrect it introduced they are key at central level second is it proposed to set up an all india federation third is it establish a central federal bank and the fourth is it separated provincial budget from the central budget government of india act the nal keri statement incorrect okay the correct answer is incorrect is d that is provincial budget no separate nahi ki ta kya si central budget to is act they are the ठीके जी डे आर्की ते इंडिडिउस कीती सी एबॉलेश होई सी 1935 दे आर्क दे विच डे आर्की आट provincial level एबॉलेश होई सी ते establish कीती की सी central level ते ठीके ना सो 1919 जी बिल्कुल 1990 दे विच डे आर्की आट सेंट प्रोविंशल लेवल सी सो ए चीज़दा ते आनवी रखना है 1919 डे आर्की आट प्रोविंशल लेवल सी ते 1935 डे आर्की आट प्रोविंशल लेवल एबॉलेश होगी सी ते central लेवल ते establish होई सी तो अकॉर्डिंग टू डाट यह ओप्शिन ता वैसी थी के मतलब लेग की केंदे करेक्ट है क्योंकि और ना ने इनकरेक्ट कुछ है सो त्यानना जिनने भी आक्स ने केड़ा आक्ट है कि दे विच केड़े केड़े प्रोविजिन ने इस अब पता होन वार है ओधा इमेरेट कॉस की सी दुपलेक्स अटाग्ड इंग्लिश शिप ला बर्दॉनस अटाग्ड दी नवाब अफ करनाटिका थर्ड इस सम् फ्रेंच शिप्स वर काप्चुर्ड बाइंग्लिश कमांडर बर्नेट और नन अफ अबव विच वन विल बी दिकरेक्ट आंसर हां जी ओट वाज़ी इमेरेट कॉस जड़ी फर्स करनाटिक वार हुई सी करनाटिक वार के ना दे विच हुई सी जल्दी ओके सीजी करेक्ट टैंसर तो येस जी इस बीडिक वाज़ क्योंकि जड़ी फ्रेंच शिप्प है वह प्रिंचन ले कियाज डिवजें तो करनाटिक वार्ज हुई जबीन फ्रेंज आस बितुण नियो आरप तो जढ़न ही रिटिह इंडिया बीच वी सम्सक्रेंच आन बृतिश ओसो ठ्टीगे जी लिट रिटिश हुई अच्ट आखियो DON करनाठिक वार्श लोया इसी इंडिया बीच वी ब्रिटिश टन से फ्रेंच अदो करनाठिक वार दे करनाठिक आथन डाइड इन विच एर बालाजी विश्वन आथन डाइड इन विच एर 1714, 1718, 1720 और 1725 जल्दी बालाजी विश्वन आथन Okay, 1720, so the correct answer is C, that is 1720 दिविच बालाजी विश्वन आथन डी डेड होईसी And who was बालाजी विश्वन आथन? कान C, बालाजी विश्वन आथन? हाँ जी वू वाज बादाजी विश्व नाथन ति जेड़े जेड़े स्टूडेंट्स ने उने सेशन जोईन कीता है जाके पला इदा काम कर रही है सेशन नो शेयर कर दिये माक्सिमुम स्टूडेंट्स देना सो दा जड़े फॉरेस्ट गार्ड नो टागेट कर दे सेशन जो रहेने उना था बेनेफिट स्टूडेंट्स लह सकन आठ दिया चीजा नो रिवाइज करके इंपोर्डेंट्स जड़ेने उना दे रहना जा ठीके जी सब्सक्राइब जाके एक वरी सेशन हो शेयर कर देया कि अपना पलाइदा कम कर दिया हना चलो अगले क्वेस्टिन वाल देख देया विच अवधी फॉल्वेंग वस्टे में रीजन फॉर दी इनक्सेशन आउ सत्रा अग्पूर बाइदी दॉट्रिन आप्स कि जड़ी दॉट्रिन आप्स सी ओदे थू जड़ा नाप्पूर है ते सत्रा है उना नू नू इनक्स क्यों कीता गया सी बोथ रूलर अवधी बो इनक्स टेंड वाशन टॉ यह जो लिगा नू जो था खन्ग्पूर इनक्स प्रति प्रति कि अर्वधी बोधी इनक्सेशन आप्वा इनक्स्टरा आप्पूर बाइद दॉट्रिन आप्स ठीके जी? So, the correct answer is C. That is, position of both the states was significant. ठीके जी? उना दे रूलर्स उना दे कोल दोना कोल अदॉप्टेट चंज सीगे? बोथ दी रूलर्स जोग सत्तरा अद नागपूर हाज दी अदॉप्टेट चंज ठीके जी? रूलर्स आप बोथ दी स्टेट्स हाड अडॉप्टेट साल लीगल हायर होना दे कोल सीगे? ताही की केंदे ने doctrine of laps लगेगी नो देते position जेडी सी बहुत significant सी जेडी नागपूर है और 17 है वो स्टेट्स दी position जेडी है वो बहुत इंपोर्टेंट सी दाक्टर्स हावाय उन्हानों इनेक्स कीता गया सी अंडर दस लेक की केंदे ने नाक्सेशन आफ 17 ही होई सी doctrine of laps दे अंदर ठीके जी अगे चल देया next question वल ठीके जी कोई गल नी जी आजो question वल वेन दी नेक्सेशन आफ बर्मा by the British took place जड़ी नाक्सेशन आफ बर्मा है by the British केड़े एर छोई सी 1882, 1885, 1886 और 1898 हाँ जी अंडर विच वेन दर दी नाक्सेशन आफ बर्मा by the British took place जड़ा बर्मा है वो दी नाक्सेशन Britishers ने केड़े एर्च किती सी हाँ जी quickly the correct answer is C that is 1886 देविच जड़ी नाक्सेशन by the British government Britishers ने थरू किती गी सी it is 1866 रूपी not 1885 it is 86 छी के जी so अगले question विल चलांगे who is considered as the main integruer of the direct action day जड़ा direct action day जड़ा अनौंच किता गया जी तो main leader, main integruer कौन सी होदे Mahatma Gandhi, Muhammad Ali Jannah Hussein, Shahid, Sharavadi or none of above who is who is the one who is the one who is the main integruer of the direct action day so the correct answer is C that is Sharavadi Hussein, Shahid, Sharavadi is the person who is considered as the main integruer of the direct action day ठीके जी सो जेड़े स्टूडेंट्स ने उन्हें जॉइंग कीता है आज यू आल लो कि एक साइज नुभी कुछ ही मिनने रह गे ने ते फॉरेस्ट गार्ड नुभी की कैन देने गिनवे चुनवे दिन रह गे ने तो तोड़े सारा दे त्यारी तो डिपनला ही प्राक्टेस होई होए और पेपर चे जाके तुसी नवश ना होगो ठीके जी जेड़े स्टूडेंट्स एक साइज नुभी तागेट कर रहे ने नाव इस दे टाइम कि तुसी एक साइज दी वी त्यारी शुरू कारतो ते कोर्सेज विच इन्रोल कर देली तुसी कोड लगाना है जी एल्पी हर्शीन अगे चलांगे नेक्स्ट क्वेश्टन वाल विच आप दी फॉल्वेंग वोस दी रीजिन फॉर्ण शिफ्टिंग ऑफ दी वैन्यों सेशन उफ इंडियन नाशनल कॉंगरेस प्रों कुना टू बॉम्बे की जिडावज ओवेन्यू सी ओंडेज नू टेंज करन त सेशन सियं इंडियन नाशनल कॉंगरेस दा ओ पूने विच सी गा तो अनू बॉंबे क्यों is the reason for shifting of value from जेडा पूना तुदी पॉम्बे ओके एंद बी सुदे करेक्ट आंसर इस ए डाटास कॉलरा आउटब्रेक कॉलरा आउटब्रेक हो गया सी जिदी वजे तो की कें रहने सेशन दा वान्यू चेंज करगता गया सी ठीके जी अगले क्वेशिन विल चलांगे वो अमांग दी फॉल्वेंग तुक पार्ट इन रेवलुशनरी मुव्मेंट्स इन महाराष्ट्र जिडिया रेवलुशनरी मुव्मेंट्स हो ही आउट बिच्छ ने नविच्छो पार्ट लिट्टा शी हो देविच्छ वासुदे बल्वंत पकॉडे वनायक दमोदर सावरक बाल गंगाधर तलक और लाला लाज पत्रोय ऑप्श्ण र वन थी 1&4 1 2 & 3 or all of these हन्जी who is the one associated with the revolutionary movements in Maharashtra जिए revolutionary movements हिगा महाराश्ट रिया ओधे विछ कौन-कौन associated seeking korn-korn link this use they know okay so the correct answer is C the Lala Lajpat Rai is not the one who is associated with the revolutionary movements and Maharashtra ठीके जी तो याद राख लो ना एक्थो कि लाला लाजपत रोए जड़े सी उता लहुर अली साइट सी पंजाब अली साइट सी जिनादी की केंदे ने कि देच दा बदला लिता सी के ने रेवेंज लिता सी पगत सेंग ने यू केन रिमेंबर फ्रॉम दिस कि अगरो इस एरिया दे विच्सी तो मारा अश्ट्रच के में होगे ठीके जी सो बहुत इजी वेद नाल चीजानु याद कर यागरो लिंक करके लाला लाजपत रहे सी जिनादी डेक्ट दा रेवेंज जेड़ा ओ पगत सिंग में लगता सी तो लाला लाजपत रहे तो अब्यसली पंजाब ची ओन गया अगर पगत सिंग पंजाब दे सी ते फोर्थ ऑप्षिन था वैसे ही एलमेनेट हो गया तब दी भी गया यू लेफ्ट विद इस थ्री ओंडी और वानें टू ओंडी तो इस थ्री डाट पाड़के वीदी सावरकर आंड बाल गंगा धरते लग दे आल आर एस्सेटर विद धी रेवलूशनरी अक्तिविटीज इन महाराष्टर ठीके जी अगले क्वेस्टन वाल चलांगे वू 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 वॉस दी हैड अफ कमिशन वू पाउइंड बाइडी कॉंग्रेस तो इंवेस्टिगेट जल्या वाला बाग में सेकर जड़ा जल्या वाला बाग में सेकर होया सी ओनू इन्वेस्टिगेट करन आस्त थेचार जल्या वाला बाग में सेकर नू इकजामन करना स्टे इंवेस्टिगेट करना स्टे इण इठाएगी लगेस्ी ऐर दास नेहरू, मंझुमदार और दीवी पतेल। Okay. C and B. Okay. So, the correct answer is A. That is C.R.10 is the one. Who is the head of the commission? Haan ji. ठीक है जी. चलो. Additional question. Commission केड़ी सी? What was the name of the commission? जडी बिठाई गई सी. जल्यावाला बाग में सेकर नूं इन्वेस्टिगेट करें आस्ते? Name of the commission to investigate जल्यावाला बाग में सेकर और कॉंग्रेस ने पॉइंट कीती सी. Easy question है. जल्दी जल्दी दाज़गो. Very good, G. It was Hunter Commission. G. Hunter Commission was the commission pointed by Congress to investigate जल्यावाला बाग में सेकर. And the head of the commission was C.R. Das. Good. So, switching to the next question. The resolution of non-corporation movement that is NCM was adopted in a which session of Indian National Congress. K.D. session दे विच non-corporation movement दा resolution जड़या और दॉप्त कीता गया सी. Kolkata session 1920, Delhi session 1980, Amritsar session 1990 और Bombay session 1990. 90, जल्दी. Okay, A. The correct answer is A. That is Kolkata session जड़या है जिखे एड़या कीता गया सी. Non-corporation movement दा resolution. कि दाट भी विल स्टार्ट आ नौन कोपरेशन मुव्मेंट नहीं भी आद उंदा केडा सेशन सी बड़े राम नल याद हो सगदा है. Non-corporation movement केड़ी अच सार्ट होई सी. Non-corporation movement started in which year? It started in 1920 उली. 19, 1920 दे विच्छी सी. So, सेशन केड़ा 1920 वाला होएगा. So, अगले question विल चल देया. When did British realize the presence of thugs? British ने कदो realize किती सी thugs दी presence. After the capture of Srangipatnam, after the capture of Satra, after the annexation of Sandh, or the after the annexation of Assam. When did British realize the presence of thugs? Thugs दी presence. British ने कदो realize किती सी? After the annexation of Srangipatnam, Satra, Sindh, or Assam. Who were thugs basically? Thugs कौन सी? किना नों क्या जन्दा thugs? So, the correct answer is A. After the capture of Srangipatnam. Srangipatnam दी capture होन तो बाद ही, British ने थग्स दी presence नूं realize किता सी? Thugs कौन हुन्दे है? जल्दी? Who were thugs? Okay, A, B, D. No, the correct answer is A. After the annexation of A, that is Srangipatnam. British ने थग्स दी presence नूं realize किता सी? Thugs कौन हुन्देने? जल्दी रज़ो. Who were thugs? Who were thugs? Ji, very good. लो टेरे जडे नूट देने हाना? As the name suggests, यारे तो बहुत ऐसी सी. Thugs कौन ने जडे थग्स देने हाना? Like, जडे लोट देने. Okay, next question. Fox India Bill was introduced in which year? Fox India's Bill. Fox India Bill जेडा वा introduced किता क्या सी? केडी? Year दे विच? 1780, 1783, 1799 और 1802. Fox India Bill was introduced in which year? Fox India Bill introduced in which year? Okay, C. The correct answer is B. That is 1783. 1783 दे विच, Fox India Bill जेडा है. वो introduced किता गया? C. ठीके जी? अगे चलांगे. Next question was. Who among the following oppose the resolution of non-corporation movement? जेडी non-corporation movement सी? ओधी resolution वो अपोस करन वाले कौन सी? CR 10, बिपिंचंदर पॉल, एनी वसंत, मदन, मुहन, माल विया. Options आर 1 and 3, 1 and 4, 1, 3 and 4, all या all of these. जल्दी, who is the one to oppose the resolution of non-corporation movement? Non-corporation movement दे resolution नू, पोस करन वाले कौन सी? D, okay, D or C, okay, the correct answer is D, all of these were the one who oppose the resolution of non-corporation movement. अपा हूने डिस्किस कीता, जड़ा non-corporation movement दा resolution है, कौलकटा सेशन, 1920 जपास होया सी, ओनो अपोस करन वाले जड़े लीडर सी, इस सारे ही लीडर सी, जिन्ना ने अपोस कीता सी, किन्नो, CR दास ने, विचंदर पॉल ने, एनी विचंथ ने आन मदन मुहन माल विया, ठीके जी? So, अग्ये चलांगे, एक होर additional question देना, इस question तो बादा आनने है, जी, विच अव दी फॉल्विंग इस दी फाउंडर ऑस सांटिफिक सुसाइटी ऑफ अलिगर्ड, जी सांटिफिक सुसाइटी सी अलिगर्ड दी ओना दी फाउंडर कान सी, साइद आमध कान, पुफूलाच चंदर रोय, थर्ड विल्यम हंटर और सुतंदर नाद बोस्ट, वो इस दी वन, वो इस दी फाउंडर ऑस सांटिफिक सुसाइटी ऑफ अलिगर्ड? अगले क्वेशन विल चल देया, वो वर एसोचिएटरड विद पूना स्वराजिक सभा, जडी पूना स्वराजिक सभा सी, ओधनल कौन एसोचिएटरड सी, एस एच चिपलांकर, महादेव, गोविंद रानडे, गनेश, वासुदेव, जोशी, अप्शन आर, टू अनली, बाइन तू बाइन तू इन री ओनली, और अलव दिज, हाँ जी तो जिन्हा ने सेशन होने जोईन किता है, सब्सक्राइब दो शेयर विए फ्रेंग सो दाट मैक्सिमुम स्टुडेंस कांट टेक बेनेफिट आफ दी सेशन क्योंकि यह सेशन जेड़े ने बहुत इंपॉर्टेंट ने सारे एक्जाम्स बस्ते जी के तर साट की रेंदी है जी केड़ा चेंज हो जानी है अलॉंग विद दाट कंड़क्टिंग बॉड़ी भी सेम है पी ट्रपल एस्बी ने कंड़क्ट कराने सारे एक्जाम्स तुसी लगा साकते हो सारे सेशन ठीके जी पामें तुसी एक साइस दा पिपर देना ताम ही तुसी फॉरेस्ट गार्ड अले भी सेशन लगा सा देऊ पड़ा फिट जाके एक वरी शेयर कर दो ओके दो करेक्ट आंसर इस दी दाट एस वन तु आंट त्री ओल अव दी आर अस्वाज़क सभा दाट इस चिपलांकर भी सी रानेडे भी सी आण वासुदे जोशी भी सी बिलकुल सही तुछ जैना ने आंसर दी दिता है गुड अगे चलांगे गांधी जी आख धे गांधी जी जीड़े अ की जीड़ेने इन्वाल चीड़े ने इन्वाल सीगे साउथ इपरीकविच केड़े बिल दे अगेंस्ट की केंदे है ओ इन्वाल सी अशिएटिक रिजिस्ट्रेशन अग्ट पॉबिक इंट्रस्ट आग्ट ट्रेट इस्पूट आग्ट और अशियन इंप्लॉयमेंट आग्ट हां जी जल्दी ओके रिजिस्ट्रेशन आग्ट जेड़ासी जिदे आग्ट अगेंस महात्मा गांडी बहुत रिवोल्टेंग इन साउथ एफ्रीका ठीके जी ओके नवदीप सेंग मैं वीडियो एस्परेंट ओके तुसी वीडियो एस्परेंट हो कोई गाल नी देखो पामें तुसी वीडि जड़ी जीके आनी है वोता सेम ही है modern history थोड़ी नहीं है पामें तुसी वीडियो पर दोते पामें तुसी एक्साइज दा दो या तुसी फॉरेस्ट गाट दे दो सबली इंपोर्टेंट ने ठीके जी ताहीं कह रहे हां कि जड़े स्टूडेंस ने दुज्जे एक्जाम्स भी देने ने उभी है सेशन्स लगा सकते ने ठीके जी अगे चलांगे नेच्ट क्वेशन वाल इन दे लेड 19th century विच नेशन बिकम दी बफर स्टेट इन दे ग्रेट गेम बिटवीन ब्रिटिश इंपायर आन दी रश्यन इंपायर जो दो 19th century सी केडा नेशन जेडा हुँ आज बफर स्टेट दी तरह आक्ट कीता सी जड़ी ग्रेट गेम चली सी किदे विच बिटिश अप्शन जार अफगानिस्तान नेपाल चाइना और पाकिस्तान अजी नवदीप हर एक की केंदे ने पेपर देविच जेड़ा पोशन है ना नंबर आफ पोशन जेड़ा हो डिफर करेगा कि टोडल मांक्स देवी डिपेंड करेगा कि किने मांक्स दानु सेशन लोड कीता गया है तुछी जिन्दावी चायो थोड़ा नंबरा दा लॉड कीता गया है अगॉर्डिंग दी पाटर्न आफ वीडियो तामी तुछी यह पढ़ना ही है जी कि आप छटके थोड़ी ना जानी है क्यूंकि जीके इस वान थेंग जड़ी तो आनू पेपर क्लेर करा सकती है स्टाटक चीजा ही ने सोना वक्ते आन दो उना नू पढ़ो वधिया चरिके ना ठीके जी बहुत आरे स्टूडेंट इदा दे उन्दे ने जड़े मैट्स रीजनिंग ते बाकी सारे कॉंपोनेंट्स पर उसे चले जान दे और जीके बिलकुल नहीं पढ़के जान दे बट रहे हैं तो कम नहीं करना अपा हर एक कॉंपोनेंट्स हर एक सेक्शन वल त्यान देडा है सोदाटके साथ की सेक्शन नूं पढ़कर ठीके जी क्योंकि जो तो नंबर लैने हैं तो होगर ऑल सेक्शनस दे नंबर लागके बनने हैं ना कले मैस दार रिजल्ट फरीजनिंग सब्सक्राइब कर रहे हो बार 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 पावे जीके दा पोशन है या कंप्यूटर दा पोशन है तुसी करके जाओ ठीके जी इनालस जरूरी है टेस्सीरीज लांतो बार आज जी में तौन हुने दस्या गया सी कि दाट 40% आफ जेडा है उपर चाल रहे है पावे वीडियो द पॉल दी बिंजाब कर्मेंट कोश्र एस वलाज ओन दी टेस्सीरीज ठीके जी ठीके नव दीप तो एदा आशर देख लेंने है बफर स्टेट इन गें बिट्वीन बिटिश इंपायर और रस्या वास अफगानिस्तान अफगानिस्तान जेड़ा एक एक आज बफर स्टेट आग कीता सी बिटेइन ते रस्यान एंपायर देविच अब्वेशली उस्तो बाद की केंदे ने यूएस ने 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 नेक्स कर लिया सी ते फिर हुन रिसेंटली जदो आपा लास्ट इयर देख्या या आगेस था रिसेंटली जड़ी है अफगानिस्तान नू यूएस ट प्रेवर्ट वू फांड़ देख्या बाध च्रिवोल्ट वगज जवाहर माल हजी शेफरत अला और स्याद आमद और चिराग्शा वू इस दी वान-वू फांड़ धूसरेव ओड़्ू यू तव बाधू इस रेवल्ट वाज answer is B. That is Haji Sheherat Allah. Sheherat Allah was the one who founded this Perzi revolt. बिलकुल सही जुना ने B answer ता है जी. Almost I guess everyone ने ही सब ने ही बी तता है. C ज़ने नहीं तता है. जुबं B is not the correct answer. C is not the correct answer. B is the correct answer. So, अगे चलांगे. Which of the following was the successor of Haider Ali? successor of Haider Ali कौन सी? तिपु सुल्तान, कृष्णा नगर, ODR 3, कंठी रवा, नवास राजा, और चिकादेवा राजा. Who is the one? Who is the one who was the successor of Haider Ali? Haider Ali दे successor. Okay, ठीक है. शुबं पुस्टो पहले वाले दा सी फे ठीक है. कोई गल नहीं. Okay. So, the correct answer is A. Obviously, Haider Ali दे बेटे कौन सी? तिपु सुल्तान. तिपु सुल्तान was the successor of Haider Ali. अगे चलांगे. And next question was, Which of the following was not a major in port of India during 18th century? 18th century दे ताइम ते major in port नहीं सीगा. Not. Bullion, textile, ivory or perfumes. Which of the following was not a major in port of India during 18th century? Not. Not. Textile, bullion, ivory or perfumes. Okay. D. Yeah. More words with D. That is textile. Textile जेडा ओ major in port नहीं सीगा. They are asking not. Which of the following was not a major? Import of India during 18th century? Import. It's not export. Import. ठीगे ना? Textile जेडेओ नहीं सीगे. अगे. Which of the following books is associated with the rise of national movement in India? केड़ी बुक है जड़ी एसोसियेटेड है कि देना नाशनल मुव्मेंट इन इंडिया दिना गितान्जली अनन्द मट सत्यार्थ और गीता रसोया जल्दी. बट स्पेसिफिकली उना ने टाइम 18th century पुछ लेया ना? क्यों? क्योंकि देखो, खुद तुछी देखो. जेडे की केंदर ने 18th century दे टाइम ते revolution भीता आया सी industrial revolution. चो ताइम पीरियद मुझ जरूर देखना है की 18th century यानी 1700s चो लेहके 1800s वाला पीरियद. ठीके जी? During this period. Okay, the correct answer is B. That is Anand Mat. Anand Mat is the book associated with the rise of national movement in India. ठीके जी? Good morning Jyoti, welcome to the session, but तुशी लेट हो. So, अगले question विल चलांगे. मिर्दूला सारा भाई, मिर्दूला सारा भाई was associated with which of the following image? सौल सत्यागरे, राजकोट सत्यागरे, restoration of communal amenity and harmony during the partition or all of these. The person that is मिर्दूला सारा भाई, मिर्दूला सारा भाई is associated with which of these? हाँ जी, बिल्कुल, because वही है ना, क्योंकि जड़ी production of textile है, वो इंडिया देविच स्टार्ट हो चुकी होई इसी. ठीके रूपी? So, the correct answer is D, all of above जड़े ने, events ने, उना देविच मर्दूला सारा भाई जड़े ने, वो associated ने, ठीके जी? So, वो सत्यक्राए विच वे इन वोल सी, राजकोर सत्यक्राए जवी सी, communal amity जड़ी, मतलब communal harmony है, जड़ी दो communities सी, Muslims ते हिंदूस देविच, communal harmony नू रिस्टोर करन जवी होना था, एक, पार्ट सी गा, major पार्ट सी गा, So, सारे options करेक्ट आँगे, ठीके जी? अगले question विल चल देया, which of the following movements drew women out from the seclusion of their homes? केड़ी movement ने, women's नू करों कड़े आशी, ठीके जी? लड़ा नासते, options आश्प देशी movement, home rule movement, non-corporation movement, और civil disobedience movement, ठीके जी? So, correct options केड़े तुछी ने, 1 & 3, 2 & 4, 3 & 4, और और अल अव दीज? वो प्रोक्त सभी, ठीके जी? हाँ जी, which of this following movements drew the women out of their homes to fight? Swideshi movement, home rule movement, ठीके जी? And non-corporation movement or civil disobedience movement, की आएगा जी? जल्दी? So, the correct answer is D, all of these are the one who drew out the women out of their homes to fight for, मतलब रिवोल्च पार्टासपेट करन आसते, एस सब जड़े movements ने, उनाने women नू बाल कड़े आसी, ठीके जी? So, एक और question कुछ लिए, additional question, खिलाफ़त movement, नू start करन वाले leaders दा नेम केड़े सी? What was the name of the leaders who started? खिलाफ़त movement, खिलाफ़त movement was started by whom? So, thank you so much, सुप्रीट सद्धू, हाँ जी, easy question कहता है, खिलाफ़त movement, खिलाफ़त movement, किदे नाल एससेटर सी? किदे leaders सी, जिनना ने खिलाफ़त movement स्टार्ट किती सी? हाँ जी, खिलाफ़त movement नू start करन वाले दो ब्रदर सी, उना दे नाम की सी? या, ब्रोज, सी, दे आर दे टू ब्रदर्स, वेरी गुड रूपी भारती, मौहमद अली आड शौकत अली, मौहमद अली आड शौकत अली वार्दी वान, जेडे खिलाफ़त movement नू start करन वाले दो ब्रदर सी गे, अली ब्रदर्स, बिल्कुल, सो अगे चलांगे, that's it, सो जेडा अगला सेशन है, वो हैगा जी, साड़े बारा वजे, सो मिलांगे अगले सेशन दे विच, चंडिगट ASI दे मौक टेस्ट देना, सो ओवी सेशन जरूर अटेंड करना है, सो जाने जाने कुछ additional questions पूछ लेने हैं, ठीके जी, ते India Act 1909, another name was, जल्दी, हाँ जी, additional questions, another name of Government of India Act 1909 was, जल्दी, बहुत easy question है, जी, very good, it is Morlem Interreforms 1909, Morlem Interreforms, ठीके जी, ते reverend of India Act 1919s दा जे से बार जाना जाने म के डासी, जड जल्दी जल्दी नखर नेम भर मंट फिंड एक 19 नींगी जी माृले मंटो वास नींटीं कि छी क्लेफोर्ट ओके इस लेंटेग्यू ख्लेंसफोर्ट जरस नाइन अधर नेमे सिए और गर्मेट फिंडियार्ग 19-19 थीके जी यह जेडी डांडी मार्च है थीके जी डांडी मार्च क्यों स्थार्ट किती किसी second question next question Dandy March video start क्यों कित्ती की सी what was the reason for starting of Dandy March reason to start Dandy March was जल्दी easy questions ने फड़ा फड़ 30 जोती 30 what is 30 जी वेरी गुड शॉल्ट दा लौ जीड़ा उन्हों ब्रेक करन ली बिल्कुल जी बिल्कुल ठीके जी एक ओर question कि जेडी अपनी स्वदेश बंदव समिती सी स्वदेश बंदव समिती नुए establish करन वाले कौन पर संसी who is the one to establish स्वदेश बंदन समिती हांजी जल्दी who is the one to establish स्वदेश बंदन समिती इट वाज अश्वनी कुमार दत्ता अश्वनी कुमार दत्ता जड़े सी ओहो स्वदेश बंदव समिती दे पर्शन सी जनाने स्वदेश बंदव समिती नुए establish कीता सी ठीके जी अश्वनी कुमार अश्वनी कुमार दत्ता जी बिलकुल ठीके जी एक होड अडिशनल क्वेशन केड़े एर जहागीर ने इस्ट इंडिया कंपनी नुँ चाटर दत्ता सी अपनी फैक्टरी नुँ Yana ने के कुऄ इसेटे बिच आटर इस इंडिया ने इंटोट बैस्टीम नुँच 1615, 1666, 1617, और 1618, चाटर, जहागीर ने दत्ता सी, 1935, no no, 1608 भी नी है जी, 1617 इस दी करेक्ट आंसर, 1617, क्यों? क्योंकि 1608 दे विच ता East India Company, हले ता नवी नवी आई सी, ते जहागीर जेडा हूं, मतलब लाइक, मिड और 1617, मतलब लाइक, लास्ट रूलर सी मुगल एंपाय जर्दा, उदेना ली देख लो, कि 1617 जेडा है, वो करेक्ट आंसर है, जो तो जहागीर ने की केंदेने, एक चार्टर पास कीता सी, चार्टर दिता सी, जिदे थुरू East India Company कीया हो, ट्रेड कार सागदी सी, इंडिया दे विच, ठीके जी, सो मिलांगे अगले सेशन दे बाकी कोर्स ने, जिरे स्टूडेंस ने ले जॉइन किता है जी, उना ने की केंदेने, उना ली इंफिमेशन दाट, जिड़े भी कोर्स ने, पंजाब गर्मेंट दे, पंजाब को और बैच है, एक साइसें टैक्सेशन है, जिनने भी कोर्स ने, सब दे उपर 40% वान लाइन डॉट इन, एंड अन्रोल्मेंट कोड लगाना है जी, एल्पी हर्शी, जिदेना तो उनु स्टेट अवे, 40% डिस्काउन बिल जेगा जी, ओके, हर्विंदर सिंग, तुशी लेट होगे, शर्षिकल जी, कोई गाल नी, अगला सेशन लगाना जी, अगला सेशन है जी, साठ झाल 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 झाल